चलिए आज बना लेते हैं इतना क्रिस्पी करारा क्रंची रमज़ान स्पेशल नाश्ता, जिसको बनाने के लिए ना तो हमें किसी डो की, ना किसी घोल की, ना किसी पट्टी की ज़रूरत पड़ने वाली है। ये सिंपली ब्रेड से बनने वाला इतना जल्दी नाश्ता है कि कोई भी इसे आसानी से घर पर बना सकता है। तो चलिए देर ज़्यादा नहीं करते हुए बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel Zaika apne ghar ke में मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पैन में हम लोग दो टेबलस्पून तेल डाल लेते हैं। तेल बढ़िया से गर्म होते ही इसमें हम डालेंगे लहसुन की कलियाँ, जिसको मैंने बारीक बारीक काट ली है। तीन से चार कलियाँ थी मेरी लहसुन की। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, जिसको बढ़िया से हम हल्का ब्राउन होने तक पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे, हाई फ्लेम पर करेंगे। और उसके बाद मैंने एक कटोरी यहाँ पर ली है गाजर। गाजर हम यहाँ पर पहले ही फ्राई करेंगे क्योंकि गाजर को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए हम पहले गाजर को अकेले ही दो से तीन मिनट एक्स्ट्रा फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पर। जैसे ही गाजर फ्राई हो जाएगी उसके बाद मैंने यहाँ पर स्लाइस में ही कटी हुई शिमला मिर्च को भी डाला है, जैसे हम, हम लोगों ने गाजर काटी थी, उसको भी एक से दो मिनट बढ़िया से हाई फ्लेम पर बढ़िया से पका लेंगे। उसके बाद मैंने Chicken को यहाँ पर रफली फाइन करके इस तरीके से रेशा रेशा अलग कर लिया है, क्योंकि मैंने इसको कुकर में पहले से ही उबाल लिया था नमक और काली मिर्च डाल करके। जैसे ही उबल जाएगा उसको आप रेशा रेशा Chicken का अलग कर लीजिए और इस तरीके से वेजेस में मिक्स कर लीजिए। Chicken भी मैंने यहाँ पर जो लिया था वो लिया था ढाई सौ ग्राम, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर इसमें डाला है डेढ़ कप पत्ता गोभी। ये देखिए, पहले मैं Chicken को मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कप पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को भी बढ़िया से यहाँ पर हम मिक्स कर लेते हैं और हाई फ्लेम ही है मेरी अभी यहाँ पर। और इसके बाद हम कुछ अपने मसाले डाल लेते हैं। नॉर्मली सभी के घर में होते हैं, स्वाद के अनुसार पहले मैंने नमक लिया है, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है सोया सॉस, थोड़ी सी ली है मैंने यहाँ पर ग्रीन चिली और थोड़ी सी रेड चिली और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर है, काली मिर्च का पाउडर है। हल्का हल्का डालेंगे, ज़्यादा नहीं, और सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अभी भी मेरी फ्लेम जो है हाई है, या फिर ये समझिए आपको सारा काम हाई फ्लेम पर ही करना है। सभी चीज़ों को बढ़िया से मसाले के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद है ना हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को साइड करते हुए दो चम्मच लेंगे यहाँ पर मैदा और दो चम्मच यहाँ पर लेंगे हम ऑयल। अब मैदा को बढ़िया से हल्का सा यहाँ पर भून लेंगे ताकि ये जो हमारा मिक्सचर जो हमने बनाया है वो इसको बढ़िया से एक बाइंडिंग मिल जाए, क्योंकि हम मैदा जो है कच्चा नहीं डाल सकते। कच्चा डालेंगे तो वो स्वाद, वो टेस्ट हमको आएगा नहीं जो हम लाना चाहते हैं। इसलिए आप जब भी डालें मैदा थोड़ा सा भून करके तेल में इस तरीके से डालें। इससे क्या होगा, मैंने कढ़ाई में ही साइड में जो है भून लिया था ताकि हमारा टाइम बच जाए, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी दूध। इससे बहुत ही बढ़िया क्रीमी टेक्सचर आएगा हमारी वेजेस में। और जो हमारा मसाला बनेगा वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी क्रीमी बनने वाला है। तो एक कप कप कह रही हूँ मैंने, एक कटोरी या कप जो भी आप सेट कर रहे हो वो भर कर के डाल दीजिए। और बढ़िया से मैंने यहाँ पर गैस बंद कर दी है और बढ़िया से मिक्स करके देखिए कितना क्रीमी सा बंदा बंदा हमारा यहाँ पर मिक्सचर हो चुका है। इसी तरीके का मिक्सचर हमको चाहिए। अब मैं इसको निकाल के रख लेती हूँ ठंडा होने के लिए। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इतना हमको यूज़ नहीं करना है। प्रॉपरली ठंडा हो जाए तभी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। साइड में मैंने यहाँ पे कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं और ब्रेड्स के हमको यहाँ पर जो कॉर्नर्स हैं वो हमको नहीं चाहिए, इसलिए जो है आप ब्रेड्स के कॉर्नर्स को हटा दीजिए। और जो भी आप ब्रेड लें ध्यान रखें कि ब्रेड जो है ताज़ा होनी चाहिए, जब भी आपकी रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेगी। तो जो इसके कॉर्नर्स है इसको हमको फेंकने नहीं है, इसके आप बढ़िया से ब्रेड क्रम्ब बना करके तैयार कर लीजिए जो कि हमारी आगे रेसिपी में काम आने वाले हैं। अब मैं ब्रेड को क्या करूँगी ना, दो हिस्सों में इस तरीके से कट कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से दो कट कर लीजिए। अब हमको क्या करना है, ब्रेड तो हमारी हो गई है तैयार। अब जो हमने वहाँ पर मसाला रखा था ना, ये देखिए प्रॉपरली ठंडा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक डेढ़ टेबल, एक या डेढ़ टेबल स्पून जितना आ रहा है उतना बढ़िया से आप एक ब्रेड के स्लाइसेस पर फैला लीजिए और दूसरा ब्रेड इस तरीके से ऊपर रखते हुए हल्का सा इसको प्रेस कर दीजिए, दबा दीजिए। तो हमारा ये एक नाश्ता जो है रेडी हो चुका है। प्रॉपर रेडी नहीं है, इसका अभी हमें घोल बनाना है, वो आगे मैं बताती हूँ आपको किसका घोल बनाना है। तो इस, इसी तरीके का हमको यहाँ पर ब्रेड जो है बना करके बन करके रख लेने हैं। ये देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसको डिप करने के लिए मैंने यहाँ पर अंडा लिया है, दो अंडे तोड़ लिए हैं, इसमें नमक मिला लिया है और थोड़े से ब्रेड क्रम्स लिए हैं। जो साइड के कॉर्नर्स बचे थे ना, बस उन्हीं को मैंने मिक्सी के जार में पीस लिया था। अब हम ब्रेड की उठाएंगे एक एक करके अपना पीस और अंडे में डिप करेंगे और दूसरे हाथ से, ड्राई हाथ से और ब्रेड क्रम में इसको इस तरीके से कोट करेंगे। बढ़िया से दबाते हुए कोट करेंगे ताकि ब्रेड की कोटिंग बढ़िया से इस पर चढ़ जाए। अगर आप अंडे की स्मेल पसंद नहीं करते हो तो आप अंडे की जगह यहाँ पर मैदे का घोल का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, कई बार होता है कि अंडा खाना अच्छा लगता है लेकिन स्मेल पसंद नहीं आती, तो कोई परेशानी है, अंडे की जगह आप मैदे का घोल का भी यूज़ कर सकते हैं। सारे के सारे मेरे नाश्ते यहाँ पर रेडी हो चुके हैं फ्राई होने के लिए। आप यहाँ पर इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, जैसे आपने मॉर्निंग में बनाना हो तो रात को ही आप प्रिपेरेशन करके रख सकते हैं, तैयारी करके रख सकते हैं। फिर इसको गर्मा गर्म तेल में डालिए और अपना नाश्ता तैयार कीजिए। तेल आपका बढ़िया से गर्म होना चाहिए और जब आप फ्राई कर रहे हो तो भी इसकी जो फ्लेम है वो एकदम हाई होनी चाहिए, तभी आपका जो नाश्ता एकदम क्रिस्पी गोल्डन निकलेगा। ये देखिए इस तरीके का कलर देखिए कितना प्यारा आया है हमारे नाश्ते में।
And look at this, bread का नाश्ता है, ब्रेड से बना हुआ है तो ब्रेड जो है बहुत जल्दी जाके तेल में जो है फ्राई हो जाती है। तो जल्दी जल्दी इसको पलटते रहिए, अलटते पलटते जितना आपको क्रिस्पी खाना है उतना क्रिस्पी बनाइए, जितना हल्का क्रिस्पी खाना है उतना हल्का क्रिस्पी बना सकते हैं। टोटल आपके टेस्ट के ऊपर है, ठीक है। अब बढ़िया से मैंने इसको अलटते पलटते ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है और अब मैं एक एक पीस इसका निकाल रही हूँ। एक्स्ट्रा तेल मैं यहाँ पर पैन में ही निकाल दे रही हूँ। तो एक बैच मेरा तैयार हो गया है। सेकंड बैच आप जब फ्राई करें ध्यान रखिए तेल अच्छा खासा दोबारा गर्म होना चाहिए, ये नहीं कि आपने ठंडे तेल में ही डाल दिया। तेल को थोड़ा सा रुक जाइए, गर्म होने दीजिए, तब आप अपना नेक्स्ट बैच डालिए, उसके बाद ही आप फ्राई कीजिएगा। चलिए सारे के सारे मेरे नाश्ते यहाँ पर बन करके तैयार हो गए हैं। मैंने इसको सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया नाश्ता दिखने में भी लग रहा है और खाने में तो इतना ज़्यादा क्रंची क्रिस्पी है कि आप बनाएंगे तो आपको खुद पता चलेगा। ये देखिए कितनी बढ़िया क्रंची क्रंची सा हमारा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.